बेदी कुल के दीपक, सिख धर्म के प्रवर्तक, जगविदित एक महान संतकवि, समाज सुधारक, एक सहृदय मार्गदर्शक, करुणा भंडार एवं ईश्वर स्वरूप गुरु नानक देव जी का जन्म लाहौर के निकट तलवंडी नामक स्थान पर सन एक हजार चार सौ उनहत्तर में महिता कालू जी के घर में कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन हुआ था। वर्टिकल बार। यह स्थान वर्तमान में पाकिस्तान में है तथा इसका नाम ननकाना साहिब है। वर्टिकल बार उनकी माता श्री का शुभ नाम तृप्ता जी था। वर्टिकल बार उनकी बहन नानकी थीं, जो उन्हें इतना अधिक स्नेह करती थीं कि यदि कांटा नानक को चुभता तो उसका दर्द नानकी को होता था। वर्टिकल बार। गुरु नानक देव जब लगभग पाँच वर्ष के हुए तब पिता ने एक मौलवी के पास पढ़ने के लिए भेजा। वर्टिकल बार मौलवी उनके चेहरे का नूर देखकर हैरान रह गया। वर्टिकल बार जब उसने गुरु नानक देव जी की पट्टी पर ऊ लिखा तब उसी क्षण उन्होंने एक ऊट लिखकर संदेश दे दिया कि ईश्वर एक है और हम सब उस एक पिता की संतान हैं। वर्टिकल बार मौलवी उनके पिता कालू जी के पास जाकर बोला कि उनका पुत्र तो एक अलाही नूर है, उसको वह क्या पढ़ाएगा, वह तो स्वयं समस्त संसार को ज्ञान देगा। वर्टिकल बार मौलवी उनके पिता कालू जी के पास जाकर बोला कि उनका पुत्र तो एक अलाही नूर है, उसको वह क्या पढ़ाएगा, वह तो स्वयं समस्त संसार को ज्ञान देगा। वर्टिकल बार भविष्यवाणी सत्य सिद्ध हुई। वर्टिकल बार थोड़ा बड़े होने पर जब पिता ने गुरु नानक को धनार्जन के लिए प्रोत्साहित किया तो उनका मन नहीं लगा। वर्टिकल बार फिर लगभग 16 वर्ष की आयु में उनका विवाह हो गया। वर्टिकल बार दो पुत्र हुए, लेकिन परिवार का मोह उन्हें बांध न सका। वर्टिकल बार जिस उद्देश्य के लिए उन्होंने अवतार लिया था उसकी पूर्ति हेतु निकल पड़े घर से और साथ चले उनके दो साथी, पहला बाला और दूसरा मर्दाना। वर्टिकल बार मर्दाना मुस्लिम था। वर्टिकल बार गुरु नानक ने समाज को संदेश दिया कि जाति पाति और संप्रदाय से अधिक महत्वपूर्ण होता है मानव का मानव से प्रेम, क्योंकि एक पिता एकस के हम बारिक। वर्टिकल बार इतिहास के अनुसार वे संपूर्ण विश्व में भ्रमण करते रहे और लोगों को आडंबर, भ्रम एवं अज्ञान से दूर कर उनका मार्गदर्शन करते रहे ताकि उनका परिचय आत्मा और परमात्मा से हो सके एवं सर्वत्र प्रेम और भाईचारा प्रसारित हो सके, मानव और उनका समाज स्वस्थ रह सके। वर्टिकल बार उनके जीवन से जुड़े असंख्य प्रेरक प्रसंग हैं जो इन तथ्यों की संपूर्ण पुष्टि करते हैं। वर्टिकल बार उनके कुछ प्रमुख उपदेश निम्नलिखित हैं। उनके जीवन से जुड़े असंख्य प्रेरक प्रसंग हैं जो इन तथ्यों की संपूर्ण पुष्टि करते हैं। वर्टिकल बार उनके कुछ प्रमुख उपदेश निम्नलिखित हैं।
उनके जीवन से जुड़े असंख्य प्रेरक प्रसंग हैं जो इन तथ्यों की संपूर्ण पुष्टि करते हैं। वर्टिकल बार। उनके कुछ प्रमुख उपदेश निम्नलिखित हैं। उनके जीवन से जुड़े असंख्य प्रेरक प्रसंग हैं जो इन तथ्यों की संपूर्ण पुष्टि करते हैं। वर्टिकल बार। उनके कुछ प्रमुख उपदेश निम्नलिखित हैं। चार, यदि किसी को धन की अथवा कोई अन्य मदद चाहिए तो हमें कदापि पीछे नहीं हटना चाहिए। वर्टिकल बार।
One tenth, one out of ten. One tenth, one out of ten.
सात, स्त्री जाति का आदर करना चाहिए। वर्टिकल बार। आठ, चिंतामुक्त रहकर अपने कर्म करने चाहिए। वर्टिकल बार। उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा है, नानक चिंता मत करो, चिंता तिस ही है। वर्टिकल बार। नौ, संसार को जीतने से पहले स्वयं अपने विकारों पर विजय पाना अत्यावश्यक है। वर्टिकल बार। दस, अहंकार मनुष्य को मनुष्य नहीं रहने देता, आथ अहंकार कभी नहीं करना चाहिए। वर्टिकल बार। विनम्र हो सेवा भाव से जीवन गुजारना चाहिए। वर्टिकल बार। गुरु साहिब तो ज्ञान हैं, आलोक हैं, मार्गदर्शन हैं, ज्ञानचक्षु हैं, माता पिता हैं, परमेश्वर हैं और आज भी श्री गुरु ग्रंथ साहिब के रूप में हर पल हर क्षण हमारे समीप हैं। वर्टिकल बार। ऐसे सदगुरु को कोटि कोटि प्रणाम। वर्टिकल बार।